हेलो फ्रेंड्स, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको ये 3D Flower बनाना बताऊंगी crochet पे। इस आप देखिए, हमने धागे को ऐसे पकड़कर ऐसे एक देखिए लूप सी बना ली। अब हमने crochet की हुक को ऐसे लेकर हमने इसके नीचे से ऐसे निकाल देना है और एक हम चेन बना लेंगे। अब हम छः सिंगल क्रोशियाज बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब इस धागे को हम ऐसे खींच लेंगे। अब आप ध्यान से देखिए, हमने ये फर्स्ट ये दो देखिए ऐसे चेन्स दिखाई दे रही हैं, इनको हमने ऐसे crochet पे ले लेना है और अब हम इसको यहाँ पर स्लिप स्टिच करके बंद कर देंगे। अब हम तीन चेन्स बनाएंगे। अब हमने देखिए यहीं से फर्स्ट वाली में यहाँ हमने डबल क्रोशिया बनाना है और ये डबल क्रोशिया हमने देखिए ऐसे फर्स्ट चेन में भी हमने बुनाई किया, फिर से हमने वहीं से डबल क्रोशिया बनाना है। ये हमारे इसको एक गिनेंगे, एक दो तीन, फिर से हमने वहीं से बनाना है डबल क्रोशिया, चार, फिर से वहीं से हमने पाँच। ये देखिए हमने पांच डबल क्रोशियाज बना लिए। अब इस धागे को हमने ऐसे, अब ये देखिए यहाँ पर हमने यहाँ से हमने crochet को लेना है और इस स्टिच को हमने लेके इसके बीच में से ऐसे निकाल देना है। फिर हम दो चेन्स बनाएंगे। अब देखिए हमने ये नेक्स्ट वाली चेन में यहाँ पर अब हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और पाँच। ये हमने पांच डबल क्रोशिया बना लिए, इसको निकाल देंगे। फिर देखिए हमने यहाँ से क्रोशिया को लेके इसको हमने बंद कर देना है और इसको हमने देखिए टाइट कर दिया। फिर हम दो चेन्स बनाएंगे। फिर देखिए अब ये वाली चेन में, नेक्स्ट वाली चेन में हमने पांच डबल क्रोशियाज बनाने हैं। अब हमने देखिए हर चेन में ये पांच पांच बार डबल क्रोशियाज बनाने हैं। हम एंड में आ गए। एंड में हमने ये लास्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाना है। अब हम दो चेन्स बनाएंगे। अब देखिए एंड में आ गए हमने इसके पीछे से यहाँ जहाँ पर हमने ये दो चेन्स बनाए थे वहाँ पर अब हम इसको स्लिप स्टिच करके बंद कर देंगे। ये हमारी फ्लावर की एक दो तीन चार पाँच छः छः पेटल्स बन गए। अब हम इस धागे को काट देंगे। अब हम दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे। ये देखिए हमने जहाँ पर ये दो चेन्स बनाए थे उस स्पेस में हमने दूसरे रंग के वूल से अब हम क्रोशिया करना शुरू करेंगे। अब यहाँ पर हम इसको एक चेन बना के पक्का कर देंगे। फिर देखिए तीन चेन्स बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद अब हम यहाँ पर देखिए डबल क्रोशिया बनाएंगे उसी स्पेस में।
फिर से हमने वहीं से डबल क्रोशिया बनाया, दो, फिर से उसी स्पेस में हमने डबल क्रोशिया बनाना है, तीन, चार, और इसको ये जो हमने तीन चेन्स बनाए थे इसको डालकर ये पांच डबल क्रोशियाज हो गए। अब हम यहाँ से देखिए इसके बीच में से क्रोशिया को लेके अब इसको हम बंद कर देंगे और यहाँ पर हम दो चेन्स बनाएंगे। फिर से देखिए अब हमने उसी स्पेस में पांच बार डबल क्रोशिया बनाना है, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये देखिए जहाँ पर हमने ये चेन्स बनाए थे वहाँ से क्रोशिया को लिया और इसको बंद कर देंगे। फिर हम दो चेन्स बनाएंगे। अब हम ये देखिए नेक्स्ट जहाँ पर हमने दो चेन्स बनाए थे वो वाली स्पेस में से हमने क्रोशिया को लेना है और ये धागों को हम साथ के साथ अंदर करते जा रहे हैं। यहाँ पर अब हमने डबल क्रोशिया बनाया, एक, फिर से उसी स्पेस में हमने डबल क्रोशिया बनाना है, दो, तीन, चार और पाँच। फिर देखिए हमने यहाँ से क्रोशिया को लेके इसको बंद कर दिया। अब दो चेन्स बनाई। फिर से हमने इसी स्पेस में एक बार और पांच डबल क्रोशियाज बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर हमने यहाँ से क्रोशिया को हुक को लिया। अब इसको हम बंद कर देंगे। फिर दो चेन्स बनाएंगे। अब हमने देखिए जहाँ पर ये दो चेन्स बनाए थे वहाँ पर अब हमने पांच डबल क्रोशिया बनाना है। अब हमने हर स्पेस में इसी पैटर्न को रिपीट करते जाना है। हमने दो दो बार पांच पांच डबल क्रोशियाज बनाने हैं हर स्पेस में। देखिए हम एंड में आ गए। यहाँ से हमने ये डबल क्रोशिया, ये पांच डबल क्रोशियाज बना लिए। फिर हमने ये देखिए यहाँ से इसको बंद कर दिया। फिर दो चेन्स बनाए। फिर से हमने वहीं से पांच डबल क्रोशियाज और बनाने हैं। अब देखिए हमने इसको बंद कर देना फ्लावर को। तो ये देखिए पीछे से हमने यहाँ से इसको स्लिप स्टिच करके बंद कर देंगे।
अब हम यहाँ से इस धागे को काट देंगे। हम ये देखिए, ये हमारा 3D Flower बनके तैयार हो गया। अब ये धागे को हम अंदर की तरफ कर देंगे। देखिए ऐसे ये खूबसूरत सा फ्लावर आप बनाएं। ये फ्लावर आप बच्चों की कैप, स्वेटर किसी पर भी लगा सकते हैं। और ये देखिए फ्लावर बनकर कितना खूबसूरत ये फ्लावर बना है।